नमस्कार, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों अब हमारे साथ tarot card reader doctor Sanchita Lekhi Singh जुड़ गई हैं। संचिता जी बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्ते।
तो संचिता जी से जानते हैं आपका दिन आज का कैसा रहने वाला है, क्या कुछ खास आपको करना है। शुरुआत मेष, वृषभ, मिथुन आपसे करते हैं और मेष सबसे पहले आपके लिए जानते हैं।
जी, सबसे पहले हम मेष राशि के लिए यहाँ पे कार्ड निकाल लेते हैं। तो मेष राशि का जो कार्ड आ रहा है, जैसे हम देख सकते हैं एक आदमी ने इतना कुछ अपने सर पे अकेले उठा रखा है, तो आज का जो दिन है बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो आपके ऊपर आ रही हैं, बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां जो हैं वो आज के दिन आपकी बढ़ सकती हैं, तो उसका आज आपको ख़ास ध्यान रखना है। जब इतनी जिम्मेदारियां हमारे ऊपर आ जाती हैं तो क-, जो दिन है थोड़ा सा आपका हेक्टिक हो सकता है। अगर ये जिम्मेदारियां, जैसे एक इंसान ने इतना कुछ उठा रखा है, वैसे अगर ये जिम्मेदारियां हम मिल बांट के करते हैं तो ये जिम्मेदारियां भी कम हो जाएंगी आपकी। साथ में अगर हेल्थ की बात करें तो हेल्थ का आप आज के दिन आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जब हम इतना काम कर लेते हैं तो थकावट तो हो ही जाती है, तो साथ में हेल्थ का भी आपको खास ध्यान रखना है। आपके लिए मैं बोलूँगी नीला रंग अच्छा रहेगा।
जी, नीला रंग आपके लिए अच्छा है, सेहत का आपको खास ख्याल रखना है। और अब वृषभ राशि आपके लिए जानते हैं।
जी, तो इनके लिए भी हम एक कार्ड यहाँ निकाल लेते हैं। तो जो इनका कार्ड यहाँ आ रहा है ये हमारा स्लो कार्ड आ रहा है और साथ में अगर जैसे हम देख सकते हैं पांच कॉइन्स यहाँ बने हुए हैं, तो बोल रहा है आज का द-, जो दिन है फाइनेंसेस के लिए थोड़ा सा स्लो रहने वाला है कि अगर आपके पैसे कहीं से आने थे तो अभी रुक के ही आएंगे। तो जहाँ पैसों में रुकावट होती है आज के दिन जो है आपको पैसों का लेन देन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, कहीं पे भी पैसे जो है इन्वेस्ट नहीं करने चाहिए, क्योंकि जहाँ हम पैसों का लेन देन करते हैं वहाँ हमारे पैसे भी आज के दिन अटक सकते हैं, तो उसका आज आपको खास ध्यान रखना है अपने फाइनेंसेस का। साथ ही साथ अगर हेल्थ की बात करें तो हेल्थ भी मुझे स्लो प्रोग्रेस दिख रहा है कि धीरे धीरे आपकी हेल्थ और बेटर हो जाएगी। आपके लिए मैं बोलूँगी येलो कलर अच्छा रहेगा।
जी, और अब संचिता जी आपसे जानना चाहेंगे मिथुन राशि के बारे में, उनके लिए क्या खास है।
जी, जो मिथुन राशि है उनके लिए भी कार्ड निकाल लेते हैं। तो मिथुन राशि का जो कार्ड आ रहा है ये फाइनेंशियल कंटेंटमेंट का कार्ड आ रहा है। जैसे नौ नंबर का कार्ड है या नाइन कॉइन्स बने हुए आ रहे हैं, तो जो हमारा कार्ड है ये खास तौर पे बोल रहा है कि आज के दिन जो हमारे पैसे अगर कहीं अटके हुए थे तो वो आ सकते हैं आज के दिन। साथ ही साथ अगर आप कहीं पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये बहुत ही अच्छा समय है फाइनेंसेस के लिए। अगर आप कहीं पे मेहनत कर रहे थे तो हो सकता है जो रिज़ल्ट आए वो आपकी उम्मीद से भी अच्छा आ सकता है। वैसे ही जैसे स्टूडेंट होते हैं, स्टूडेंट अगर कहीं पे रिज़ल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो वहाँ पे भी पॉजिटिव, अ, रिज़ल्ट उनका ज-, जो है वो उन्हें ज़रूर मिलेगा। तो आज के दिन जो है रे-, स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा है और फाइनेंशियल मैटर्स के लिए भी बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। साथ में अगर हेल्थ की बात करें तो हेल्थ में भी मुझे पॉजिटिविटी दिख रही है। आपके लिए मैं बोलूँगी लाल रंग अच्छा रहेगा।
जी, तो तीन राशियों की बात हो गई, आगे बढ़ते हैं। कर्क सिंह कन्या आपके लिए जानते हैं और कर्क सबसे पहले आपके लिए कार्ड्स क्या कहते हैं?
जी, जो कर्क राशि है उनके लिए हम एक कार्ड निकाल लेते हैं। तो कर्क राशि का जो कार्ड आ रहा है ये क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आ रहा है। जैसे इन्होंने एक हाथ में एक स्टिक हमारी पकड़ी हुई है, वैसे ही आज का जो दिन है बोल रहा है कि आज बहुत स्टेबिलिटी लेकर आएगा। कोई अच्छा फैसला जो है वो आज आपकी तरफ आता दिख रहा है कि जैसे कोई अच्छा डिसीजन का आप इंतज़ार कर रहे थे, किसी अच्छे मौके का आप इंतज़ार कर रहे थे, तो आज जो है कुछ पॉजिटिव आंसर जो है वो आपकी तरफ आ रहा है। अगर आपने कोई नई जॉब के लिए अप्लाई करा है तो ये समय बहुत अच्छा है उसके लिए। साथ ही साथ अगर हम करियर की बात करें तो करियर में जो एक बैलेंस, एक स्टेबिलिटी जो है वो मुझे बनती दिख रही है। साथ में अगर हेल्थ की बात करें तो हेल्थ में भी मुझे स्टेबिलिटी आती दिखाई दे रही है। आपके लिए मैं बोलूँगी हरा रंग अच्छा रहेगा।
जी, और संचिता जी अब आगे बढ़ते हैं और अब सिंह राशि के लिए जानना चाहेंगे।
जी, जो सिंह राशि है उनके लिए भी कार्ड निकाल लेते हैं। तो सिंह राशि का जो कार्ड आ रहा है वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का कार्ड आ रहा है कि पैसे तो आपके पास बहुत हैं, पर इसको सोच समझ के हमें पैसों का इस्तेमाल करना चाहिए। कई बार हम दूसरों की बातों में आके गलत जगह अपने पैसे इन्वेस्ट कर देते हैं या किसी गलत इंसान को अपने पैसे उधार दे देते हैं कि हमारे पैसे जो हैं वो अटक जाते हैं। तो आज के दिन जो है सिंह राशि आपको भी सोच समझ के अपने पैसों का उपयोग करना चाहिए। जो भी आपके पास है उसको आपको सही इस्तेमाल ही करना है कि किसी तरीके का फिजूल खर्च ना करें या गलत जगह जो है अपने पैसे आपके अटक सकते हैं, तो उसका आज आपको खास ध्यान रखना है। साथ में अगर हेल्थ की बात करें तो हेल्थ में मुझे दिख रहा है थोड़ा सा आज मेंटल स्ट्रेस आपको बहुत हो सकता है कि सर दुखना, इस तरीके से आज आपको अपने हेल्थ का थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। आपके लिए मैं बोलूँगी नीला रंग अच्छा रहेगा।
जी, और अब कन्या राशि आपके लिए जानते हैं, आपके लिए क्या खास है?
जी, जो कन्या राशि है उनके लिए कार्ड निकाल लेते हैं। तो कन्या राशि का जो कार्ड आ रहा है ये बहुत अच्छा कार्ड आ रहा है कि आज जो है पीस ऑफ माइंड जो है वो आज आपका बना रहेगा। अगर आपकी लाइफ में बहुत परेशानियां चल रही थी या किसी से बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े, मन मुटाव थे, तो आज का जो दिन है एकदम शांतिपूर्वक आपका जा रहा है। जो भी परेशानियां आपकी लाइफ में है वो धीरे-धीरे मुझे दूर जाती दिखाई दे रही हैं। तो ये बहुत ही अच्छा कार्ड है कि जो आपकी लाइफ में पीस लेकर आएगा, शांति लेकर आएगा आज के दिन। तो आपके लिए मैं बोलूँगी वाइट कलर ही अच्छा रहेगा।
जी, छह राशियों की बात हो गई और राशियों के लिए बताया संचिता जी ने क्या कुछ खास है। और तुला, वृश्चिक, धनु अब आपकी बात करते हैं, तुला आपके लिए जानते हैं।
जी, जो तुला राशि है उनके लिए भी हमें कार्ड निकाल लेते हैं। तो इनका जो कार्ड आ रहा है ये स्ट्रेंथ का कार्ड आ रहा है कि जैसे हम मेंटल स्ट्रेंथ की बात करते हैं, आज उसकी आपको बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि कहीं ना कहीं बोल रहा है आज का जो है कुछ ना कुछ परेशानियां छोटी मोटी आ सकती हैं कि आपको थोड़ा सा स्ट्रेंथ जो है, अपनी पॉजिटिविटी जो है, अपना पेशेंस लेवल की बात करें तो वो आपको बनाए रखना है, क्योंकि बोल रहा है कि जैसे जैसे परेशानियां आती हैं या अपने आप ही दूर हो जाएंगी, आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। पर साथ ही साथ थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना है, क्योंकि जो भी आप चाहते हैं वो होगा ज़रूर, पर थोड़ा सा समय जो है वो ज़्यादा लग रहा है। तो पेशेंस जो है वो आज आपको रखनी है। साथ में अगर हेल्थ की बात करें तो हेल्थ में भी थोड़ी सी पेशेंस की ज़रूरत है। आपके लिए मैं बोलूँगी येलो कलर अच्छा रहेगा।
जी, वृश्चिक राशि अब आपके लिए जानते हैं आपके लिए कौन सा रंग बेहतर है, आपको क्या कुछ खास करना है आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए।
जी, तो इनके लिए भी जो है हम यहाँ एक कार्ड निकाल लेते हैं। तो इनका जो कार्ड आ रहा है ये हैप्पी हाउस का कार्ड आ रहा है। जैसे हम देख सकते हैं यहाँ घर है, बच्चे हैं, कुछ फूल बने हुए हैं। तो यहाँ पे जो कार्ड आ रहा है बोल रहा है घर में है आज किसी तरीके की खुशियाँ आ सकती है, कि घर में एक एकता बनी हुई है, कि पूरा परिवार जो है मिलजुल के कुछ सेलिब्रेट कर रहा है। ये किसी का बर्थडे, एनिवर्सरी या किसी तरीके की गुड न्यूज़ आपके घर में आज आ सकती है कि पूरा परिवार साथ मिल के सेलिब्रेट कर रहा है। आपकी हेल्थ में भी मुझे बहुत पॉजिटिविटी दिख रही है। आपके लिए मैं बोलूँगी लाल रंग अच्छा रहेगा।
जी, और संचिता जी धनु राशि के लिए भी हम जानना चाहेंगे उनके लिए क्या कुछ खास है, विशेष है।
जी, जो धनु राशि है उनके लिए भी हमें कार्ड निकाल लेते हैं। तो धनु राशि का व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड आ रहा है। ये सबसे लकी कार्ड माना जाता है हमारे टैरो कार्ड्स में कि जो लक का पहिया है वो आपकी तरफ घूम रहा है और कहीं ना कहीं जो लक है वो आपका बहुत स्ट्रांग हो रहा है। तो आज का जो दिन है, अगर आप अपने लक को आजमाना चाहते हैं, अगर आज कोई नया काम शुरू करते हैं, आपके लिए बहुत लकी रहने वाला है। साथ ही साथ जो बच्चे पढ़ाई करना चाहते हैं या इंडिया से बाहर जाना चाहते हैं पढ़ाई के लिए, उनके लिए भी आज का दिन बहुत लकी रहने वाला है कि आज कोई आप अपना एग्ज़ाम देते हैं, चाहे वो कोई गवर्नमेंट एग्ज़ाम हो या कोई और आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए भी बहुत अच्छा आज आपका दिन जाएगा। आपके लिए मैं बोलूँगी ऑरेंज कलर जो है बहुत अच्छा रहेगा।
जी, और अब बात करते हैं मकर, कुंभ, मीन आपकी, और मकर आपके लिए जानते हैं क्या खास।
जी, जो मकर राशि है उनके लिए भी हमें कार्ड निकाल लेते हैं। तो मकर राशि का जो कार्ड आ रहा है ये हमारा the tower का कार्ड आ रहा है कि ये जो कार्ड है ये परिवर्तन का कार्ड है कि आपकी लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंज आने वाला है बहुत जल्द। और ख़ास तौर पे आज की जब हम बात कर रहे हैं तो बोल रहा है आज के दिन कुछ ना कुछ आपको बदलाव दिखाई देंगे अपनी लाइफ में। तो जब भी बदलाव होते हैं लोग काफ़ी घबरा जाते हैं कि ये बदलाव जो है ये अच्छे के लिए है, बुरे के लिए है। तो बोल रहा है ये जो बदलाव है ये अच्छे के लिए ही है। जैसे समय बदलता है तो हमें भी उसके साथ बदलना ही चाहिए। तो आज का जो दिन है कुछ पॉजिटिव चेंजेस आपकी लाइफ में लेके आएगा। हो सकता है आपको लगे कि ये कैसा बदलाव है, इससे मेरी लाइफ में परेशानियां बढ़ रही हैं, पर आने वाले आपको समय में लगेगा कि बदलाव जो होते हैं वो आपके अच्छे के लिए ही होते हैं।
आपके लिए मैं बोलूँगी आपको काला रंग जो है वो अवॉइड करना चाहिए और सफ़ेद रंग आपके लिए अच्छा रहेगा।
जी, और अब आगे बढ़ते हैं कुंभ राशि, आपके लिए जानते हैं आपके लिए क्या खास है।
जी, जो कुंभ राशि है उनके लिए भी हमें कार्ड निकाल लेते हैं। तो कुंभ राशि का जो कार्ड आ रहा है ये डिसअपॉइंटमेंट का कार्ड आ रहा है कि कहीं ना कहीं जो आज आप उम्मीद लगा के बैठे थे लोगों से, या आपको कुछ उम्मीद थी कि आज आपका वो काम बन जाएगा, हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं अभी भी थोड़ा सा इसमें बोल रहा है कि आपको निराशा हो सकती है। तो आज के दिन आप किसी से ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो आपको बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि जहाँ एक्सपेक्टेशंस होती हैं, जहाँ हम इतनी उम्मीदें लगाते हैं, तो कभी-कभी जो है हमें निराशा भी हो जाती है। तो बिल्कुल भी डिसअपॉइंट जो है वो आपको नहीं होना चाहिए। और हो सकता है कि ये समय जो है थोड़ा सा आपके लिए आज इमोशनल दिन जाने वाला है, तो आपको हेल्थ का भी ध्यान रखना है। जहाँ पे हमारे मन में परेशानियाँ बढ़ती हैं, जहाँ हमें डिसअपॉइंटमेंट्स होती हैं, तो हेल्थ के ऊपर भी थोड़ा असर दिखाई देता है। आपके लिए मैं बोलूँगी हरा रंग अच्छा रहेगा।
जी, मीन राशि, अब आपकी बात करते हैं, आपके लिए जानते हैं आपके लिए क्या खास है।
जी, जो मीन राशि है उनके लिए भी कार्ड निकाल लेते हैं। तो मीन राशि का जो कार्ड आ रहा है ये हाई प्रीस्टेस का कार्ड आ रहा है। ये सबसे पावरफुल कार्ड माना जाता है हमारे टैरो में कि ये जो कार्ड है ये कह रहा है कि आपको सिर्फ और सिर्फ अपने मन की सुननी चाहिए। कई बार दूसरे जो होते हैं हमें गलत सलाह देते हैं या किसी इंसान पे आपको भरोसा नहीं हो रहा है तो बिल्कुल भी ना करें। दूसरों की बातों में आके कोई बड़ा फैसला आपको नहीं लेना चाहिए। आज का दिन जो है आपके इंट्यूशंस जो हैं बहुत स्ट्रॉन्ग रहने वाले हैं कि अगर आप अपनी मन की सुनते हैं और कोई मन से फैसला लेते हैं तो वो आपको एकदम सही दिशा की तरफ लेके जाएगा। तो आज जो है अपने मन की ही आपको सुननी चाहिए। आपके लिए मैं बोलूँगी लाल रंग बहुत अच्छा रहेगा।
राशियों के बारे में संचिता जी ने बताया और उम्मीद है आपका दिन बेहतर जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया संचिता जी।
जी नमस्ते।
तो फिलहाल के लिए हमारे इस खास शो में इतना ही। आप देखते रहिए first India news. नमस्कार।